कहा जाता है कि उपदेश तो बहुत दे, लोग देते हैं लेकिन अपने ऊपर अमल नहीं करते। मैंने विपक्ष के एक नहीं कई राज्य गिना दिए जहाँ स्पीकर और deputy speaker सब सत्तारूढ़ दल के पास ही है, पर उपदेश कुशल बहु तेरे।
<laughs> देखिए अमीश भाई, वो क्या कहते हैं कि तुम अपनी जफाओं का में हरगिज कमी न करना, हम अपने वफाओं का म्यार बढ़ा देंगे। देखिए, एक तरफ माननीय मोदी जी स्टेटमेंट देते हैं, लगातार कह रहे हैं कि साहब विपक्ष सहयोग करे, हम लोग मिलकर के सरकार चलाएंगे और देश की तरक्की में सभी की भागीदारी होगी। देखिए, लेकिन जब deputy speaker देने की बात आती है, जो एक परंपरा रही है, तो आप देखिए किस तरह मुकर जाते हैं। ये बहुत बड़ी बात है।
अजीज खान, मैंने उस परंपरा मैंने उस परंपरा के कुछ एग्जाम्पल बताए, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, हिमाचल, तेलंगाना, तमिलनाडु, पंजाब, दिल्ली, एक नहीं कई राज्य हैं, सब विपक्ष के राज्य हैं और अधिकतर congress के हैं।
और bjp की ये परंपरा है लगा सर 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 अरे सर आ रहा हूं अब सर आप, अरे सर, अरे सर आप, मैं मैं भी कुछ एग्जाम मैं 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 अरे सर मैं भी कुछ एग्जाम्पल दे दूं। जिस उत्तर प्रदेश में हम बैठे हैं, इस उत्तर प्रदेश में डिप्टी सीएम नहीं, deputy speaker नहीं है। मध्य प्रदेश में deputy speaker नहीं है। आपको पता होना चाहिए कि उत्तराखंड में deputy speaker नहीं है। क्यों नहीं है साहब? आर्टिकल 93 कहता है कि लोकसभा में जितनी जल्दी हो सके वहां पर स्पीकर और deputy speaker के पद को भर देना चाहिए। यह आर्टिकल 93 कहता है।
ठीक है,
एक बात। दूसरी बात सर, मैं आपको बताना चाहूंगा, 19 से लेकर 24 तक आप deputy speaker नहीं रखते हैं साहब, लगातार संविधान का मजाक उड़ा रहे हैं। ये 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 भी समझना चाहिए।
नहीं तो ये तेलंगाना की सरकार भी, एक एक सेकेंड, अब आपने अपनी बात तो रखा, शुभ्रास्था के पास जाना पड़ेगा।
और आप इससे पहले देखें कि यूपीए वन, अरे सर
शुभ्रास्था जी आपके पास आता हूं। पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, हिमाचल, तेलंगाना, तमिलनाडु, पंजाब, दिल्ली, ये वो राज्य हैं यहाँ तो यहाँ पर deputy speaker नहीं है, अगर है तो रूलिंग गवर्नमेंट का ही है और ये सब opposition रूल्ड है। लेकिन पर उपदेश कुशल बहु तेरे। अब कहा जा रहा है कि अगर deputy speaker देंगे तो स्पीकर पे समर्थन करा जाएगा।
जी <clears throat> आमिष जी, आप आप जो सवाल पूछ रहे हैं वो बहुत जायज़ सवाल है। मैं एक विनती करना चाहती हूँ विपक्ष से, और वो विनती ये है कि आपके पास एक एक जिस तरीके का मैंडेट दिया है जनता ने, उससे आपको एक, आपके पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि आप जनता के असल मुद्दों को लेकर राजनीति करें। आप ये टेक्निकल लीगल टर्म्स में राजनीति कर सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। आप करके हो सकता है कि कहीं पे स्कोर आपको ज़्यादा मिल जाए, कहीं पे किसी को स्कोर कम मिले, लेकिन अंततोगत्वा इससे किसी का भला होने वाला नहीं है। आप संविधान की दुहाई दे रहे हैं। मैं आप ही से पूछ रही हूँ कि deputy speaker का, स्पीकर के रहते हुए deputy speaker की का क्या महत्व है? मैं उसी संविधान से आपसे सवाल पूछ रही हूँ।
जब स्पीकर है और वो अच्छे से सदन चला रहा है, उस दौरान deputy speaker का क्या महत्व रह जाता है? कहने का अर्थ यह है कि हम सेकेंडरी टर्शरी इश्यूज में उलझ रहे हैं आमिष जी। जो मूल मुद्दा है उस मूल मुद्दे पर तो अभी तक विपक्ष का कोई आर्टिकुलेशन नहीं आया है। सरकार ने कुछ दो तीन बातें कही हैं और उन दो तीन बातों पर आप ध्यान से देखिए तो क्या विपक्ष का कोई एक साझा आ, आ, एक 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 काउंटर जो होता है क्या वो आ पाया है? नहीं आ पाया है। तो मैं यही कहना चाहती हूँ अजीज जी, आप आप उत्तर प्रदेश में बहुत बढ़िया प्रदर्शन रहा समाजवादी पार्टी का। उत्तर प्रदेश की जनता ने आपको अगर संसद भेजा है, अभी अभी स्टेट में आप नहीं हैं, लेकिन संसद भेजा है तो उत्तर प्रदेश के इश्यूज को नेशनल पटल पे रखने का प्रयास करिए।
जी।
ये deputy speaker और स्पीकर वाली जो मशक्कत है उससे कुछ खास हासिल होने वाला नहीं है। और जैसा कि अमित जी ने कहा, मैं वो दोहरा करके समय वेस्ट नहीं करना चाहती हूँ। ऐसा नहीं है कि आप लोगों ने बहुत कोई कीर्तिमान स्थापित करके रखा हो जिसको फॉलो करते हुए आज जो सत्ता पक्ष है केंद्र में वो आपकी बात सुने, ऐसा ऐसा कोई आवश्यक मुझे नहीं लगता।
जी जी। लेकिन लेकिन।